कैप्टन बंसल, ममता बनर्जी कह रही हैं भारत सरकार निर्णय लेगी कि इस मुद्दे पर कैसे संपर्क किया जाए, नेता भड़काऊ टिप्पणियों से बचें। बहुत संभल कर सोचकर चलने की अभी जरूरत हो गई है। बात बांग्लादेश की, पर हमें अपने हित साधने होंगे।
देखिए, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जो घटना हुई है वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन दो चीजें हमें समझनी चाहिए। sheikh Hasina हमारी मित्र थी, वो भारत की परम मित्र थी और उनके शासन के दौरान भारत बांग्लादेश संबंध 1975 के बाद इतने सौहार्दपूर्ण हुए। और विशेषकर भारत के लिए जब उसको पश्चिम और उत्तर की ओर बढ़ने का कोई स्कोप नहीं है, तो भारत की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसके लिए बांग्लादेश बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दुनिया को यह दिखना चाहिए कि भारत अपने साथियों के साथ है। तो जो लोग बोल रहे हैं कि उनको शरण नहीं देनी चाहिए, इससे गलत कोई और चीज नहीं हो सकती। भविष्य में कोई भी राजनेता भारत के साथ जुड़ने में तैयार नहीं होगा, तो शरण तो अवश्य देनी चाहिए। दूसरी चीज, यह सोचना कि आज बीएनपी की हुकूमत हो जाएगी, ये मेरे ख्याल से गलत है। आज की रात महत्वपूर्ण है। अगर सेना ने स्थिरता कायम कर ली तो सेना अभी कुछ समय तक कहीं नहीं जा रही, वो अंतरिम शासन की बात कर रही है। इस अंतरिम शासन में विभिन्न राजनीतिक दल होंगे। आर्मी चीफ ने जातीय पार्टी की बात की है, तो वो एक कोशिश करेंगे एक ऐसी अंतरिम सरकार बना सकें जिसमें सेना का प्रभुत्व हो, अन्य राजनीतिक दल जरूर रहें। जहां तक सवाल अल्पसंख्यकों की बात है, हिंदू अल्पसंख्यकों की बात है, उन पे कुछ हमले हो सकते हैं, क्योंकि अभी जो ग्रामीण इलाके हैं वहां पे जमात के जो एक्टिविस्ट हैं वो काफी एक्टिव हो गए हैं। और दुर्भाग्य से क्या है कि आवामी लीग इस समय डिसएरे में है और जो आवामी लीग के जो एक्टिविस्ट हैं वो रीऑर्गेनाइज नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस वक्त जो छात्र आंदोलन है वो है एंटी हिंदू है। छात्र आंदोलन के अंदर काफी अल्पसंख्यक भी शामिल हैं, तो छात्र आंदोलन इस वक्त गैर राजनीतिक है, लेकिन पाकिस्तान और कई पश्चिमी ताकत इस वक्त इस छात्र आंदोलन का प्रयोग sheikh Hasina के विरोध के लिए किया।
नहीं, छात्रों के गुस्से को हवा दे रही है आईएसआई, ये तो बात अब साफ हो चुकी है। वो आग में घी डालने का काम कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, वो तो हमेशा से ही करते आए हैं। और बांग्लादेश के अंदर एक बड़ी संख्या में एंटी लिबरेशन मूवमेंट के लोग हैं जो कभी भी बांग्लादेश की स्वतंत्रता नहीं चाहते थे। करीब 25 से 30% जनसंख्या बांग्लादेश की ऐसे लोगों की है जो जमात और उसकी विचारधारा से सहमति रखते हैं और वो हमेशा से एंटी लिबरेशन थे। ये लोग 71 की लड़ाई में लड़े नहीं, इसमें से कई तो पाकिस्तान के अंदर थे जो बाद में वहां आए, तो ये लोग हमेशा से थे। लेकिन बांग्लादेश के अंदर एक काफी बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो स्वतंत्र बांग्लादेश की पैदाइश है, जो बांग्लादेश की स्वतंत्रता चाहते हैं। हो सकता है इस वक्त भारत विरोधी स्वर ज्यादा हो, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि भारत ने पिछले कुछ चुनावों में जो कि पूरी तरह से फ्री एंड फेयर नहीं थे, उसमें भारत ने अनदेखी की जो उसमें इरेगुलरिटीज थी। लेकिन आने वाले समय में हमारे जो हित हैं वो इस कदर से इंटरट्वाइंड हैं कि भारत और बांग्लादेश के संबंध आपस में जुड़े रहेंगे और जुड़ते रहेंगे। और अगर सेना कंसोलिडेट करती है तो सेना समझदार है और
इसी में ही नहीं, आप जो बात कह रहे हैं बिल्कुल वाजिब बात आप कह रहे हैं।
सेना के रहते हमारे संबंध और बेहतर।
हाँ हाँ, नहीं, वो डिप्लोमेसी में कहते हैं ना, there are no permanent friends और no permanent enemies in diplomacy, there are permanent interest.
तो मैं ये
तो रविंद्र सचदेव, यहां पर हित साधने की बात है, पर हित साधने में देखिए जो अभी तक शशांक साहब ने भी कहा और जो कैप्टन बंसल भी कह रहे थे, हम अपने पुराने साथियों को नहीं छोड़ सकते, हम sheikh Hasina को नहीं छोड़ सकते, पर राजनयिक रणनीति का तकाजा यह भी है कि जो नए दोस्त बनेंगे या नया कोई सत्ता में आता है उसके साथ भी हम दुश्मनी का रिश्ता तो नहीं पाल सकते।
बिल्कुल।
और बांग्लादेश की अगर हम बात करें तो बांग्लादेश को 91,613 करोड़ का एक्सपोर्ट करते हैं हम, 1 लाख करोड़ के करीब। ये कोई छोटी मोटी रकम नहीं है। 3 लाइन ऑफ क्रेडिट चल रही हैं, तो India is heavily invested over there. और ऐसे में sheikh Hasina रहे भारत में और वहां जो सरकार बन रही है वो ज्यादा सकारात्मक चीन की तरफ होते दिखे, तो हमें ये डिप्लोमेटिक टाइटरोप वॉक भी करनी होगी, अपने हित साधने होंगे।
Thank you very much, absolutely. और आपने भी जो कहा कि, और बंसल साहब भी कैप्टन कह रहे हैं कि I mean permanent interest, मैं तो बल्कि ये कहता हूँ there are only two kinds of people in this world, friends and potential friends. आज की तारीख में जो मेरा दुश्मन है वो भी कल मेरा पोटेंशियल फ्रेंड है, right? So I mean diplomacy में I think we should be looking at that way, one. Secondly, yes, huge interest, but इसमें मैं I hold maybe a slightly different opinion than Captain Bansal. Definitely yes, हमें अपने फ्रेंड्स के साथ खड़ा होना चाहिए, पर इस तरह इस समय अगर हम openly, there can be many other ways जो हम मैनेज कर सकें इस बात को।
एग्जैक्टली, हाँ।
sheikh Hasina को हम किसी और कंट्री जो हमारी फ्रेंडली हो बैक एंड में करके हम डेफिनेटली वो करें, बट अपने यहाँ हम रखेंगे तो हम एक अपने को टारगेट बना लेंगे हेट्रेड का from the new whatever dispensation और the public opinion. इस समय जो बांग्लादेश में जो sheikh Hasina को हेट करता है।
अब देखिए खबर आ रही है, हम फ्लैश कर रहे हैं रविंद्र सचदेव साहब की, जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है Ajit Doval, वो sheikh Hasina से मिले हैं। तो मतलब औपचारिक तरीके से बाकायदा सरकार के लेवल पर ओपनली मुलाकात हो रही है।
Yeah sure, that can be absolutely there, but जो भी बात हुई, she is a friend, तो definitely a friend in need is a friend in need भी आ जाता है। बट I think उसको हमें यहाँ एक तरह का क्या कहिए, which ever वे कि वो यहाँ रहे, इससे बेटर है वो लंदन जाए या किसी और कंट्री जाए जहां हम उनको एक्चुअली वो एनेबल भी कर सकते हैं। हो सकता है कुछ चीज के लिए हम किसी और देश में उसकी safe transit and comfortable.
नहीं, वो तो होता है ना भाई, हेलीकॉप्टर से अगर भागी हैं आज 1:45 बजे के करीब ढाका से, तो वो तो सेना ने सुनिश्चित किया, जिसने तख्ता पलट किया उसी ने सुनिश्चित किया है ना कि हाँ जी आप हेलीकॉप्टर लेकर जाइए। वो तो एक एक एड्रेस भी करना चाह रही थी, देश के नाम एक भाषण भी, एक संबोधन भी करना चाह रही थी, उसका वक्त ही नहीं मिला। ये तो सेना ने भगवाया है ना, तो वो हम we can be facilitators, पर हम ही एक सेफ हेवन देते दिखाई दें, वो कितना बड़ा राजनयिक जुआ खेलेंगे हम? मेरा सवाल ये है।
मेरे विचार से definitely the jury is out. और इस पैनल में आपके साथ बहुत सीनियर एंड बड़े मंझे हुए माइंड्स बैठे हमारे साथ, पर मेरा हम्बल ओपिनियन ये है कि हमें ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम नीडलेसली एक टारगेट और बन जाएगा। ऑलरेडी इंडिया आउट का पूरा कैंपेन चलता था बांग्लादेश में, याद है वो शुरू हुआ था, उसके आवाजें और उठेंगी बांग्लादेश के अंदर, और ये एक और देखा जाएगा कि देखो हमारे देश की कल्प्रेट और उसको इंडिया ने शह दे दी है, तो हम अपने को एक्सपोज शायद थोड़ा और ज्यादा हो जाएंगे। इन एनी केस हम काफी एक्सपोज्ड हैं टू बांग्लादेश राइट now, उनकी पब्लिक ओपिनियन में जो भी होगा, but my humble opinion would be that we should not do it. हम अपने को कुछ हद
ABP news आपको रखे आगे।